स्कूली राज्य सिक्ष्वा मंत्री इंदर सिंग परमार ने शाजापूर की कारिक्रम में पहुंच कर पूर्प्रधान मंत्री इंदरा गांधी पर लोगों के मौलिक अधिकार चीनी कारूप लगाया वहीं उन्होंने 25 जून 1975 वाले कारून लागू करने वाली कॉंगर्स पार्टी को आड़े हातो लिया महीं उन्होंने शाजापूर जिला मुख्याले पर आज काला दिवस भाजपा कारी करता हो के साथ मनाया शाजापूर पहुंचे स्कुली राज्य सिक्षा मंतरी इंदर सिंग परमार ने मीडिया से बात करते हुए पूर प्रधान मंतरी इंदर गांधी के उपर आरोप लगाते हुए कहा कि 25 जून 1975 को ततकाले इंदर प्रधान मंतरी ने पूरे देश में अपातकाल गोशित का लाखो लोगों को जेल में ठूसिया था इसलिए 25 जून को पूरा देश काला दिवस के रूप में इस्मरंट करता है उन्होंने कॉंग्रेस को आरे हातों लेते हुए कहा कि कॉंग्रेस सरकान आपातकाल लगा का लोगों के मौलिकादिकारों को खत्म किया था वहीं उन्होंने कहा कि भाजपा लोगों के मौलिकादिकारों का खनन नहीं करती वो आम लोगों के साथ होती है उन्होंने कहा कि आज का कारिकरम का मेन उद्देश है ये कि काला कानून क्या है और किस तरह लोगों के मौलिकादिकारों के साथ कौंगेस पाचे ने खिलवार किया है बंदेबारस से दिपक वर्मा की रिपोर्ट वो लोगों को उसमें जेल में ठूट गया था इसमें के नावालिक छात्र पे उलत्ते थे इनका कोई दोस्त नहीं था इस प्रकार आज का दिन भारत के इख्यास में काला दिवस के रूप में देश के लोग इस्वरन करते हैं बारती जन्ता पालिटी की सरकार लोगतांतिक मुल्यों को स्रुप्षित रखने का काम करती है वही कांग्रेस ने आपातकाल धोप करके देश के लोगों का मुलिक अधिकारों को समाप्त किया था वो कांग्रेस आज लोगतांतिक मुल्यों की जर्चा करती है तो जा आश्यक्त करती है और इसलिए आज का है कारिकम मुख्य रूप से 25 जून 1992 के उस खाले याद्मास को सबको इस्वरण कराना लोगों को लोकतंतर क्या है भारत के आत्मा में लोकतंतर बगता है उसके लिए भारती जर्टा पार्टी का मुझे के बारे मुझे कहने की जरुवत नहीं है उनकी पार्टी के केंडिदेटी सराप गाउं भाटने का काम वेत सराप करते आए हैं सराप नीति को लेगकर करके कांग्रेस के लोगों को बोलने का कोई हधिकार नहीं और कमलनाची को तो विचे सुरूप से नहीं क्योंकि कमलनाची कही आदमी साजापूर जिले में सब्स से जादा सराब पिलाने का काम लोगों को करते हैं